नमस्कार दोस्तों, आज देखेंगे देखिए Lucent Gk history का पार्ट नंबर टू वीडियो। देखिए पढ़ेंगे इसमें आपका हिंदू सभ्यता, वैदिक सभ्यता, विस्तार से सीखना है आपको लूसेंट। लूसेंट का आपको part by part, part by part जितने भी टॉपिक्स हैं हर चीज़ को करवा देंगे। तो वीडियो को डेली बेसिस पे देखिएगा, एक लाइक अवश्य कर दें। आइए देखेंगे नेक्स्ट आपका जो लूसेंट करवाए थे लास्ट हम करवाए थे आपको नेक्स्ट वीडियो में, अगर नहीं देखे हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया जाएगा, वहां से देख लीजिएगा। आइए देखिए हम आगे जानेंगे आज इनके बारे में, Lucent Gk history, सभ्यता, वैदिक सभ्यता के बारे में। देखिए क्या कहता है आपका इतिहास का सिंधु सभ्यता। रेडियो कार्बन सी फोर्टी जैसी नवीन विश्लेषण विश्लेषण पद्धति के द्वारा सिंधु सभ्यता की सर्वमान्य तिथि 2400 ईस्वी पूर्व से 1700 ईस्वी पूर्व मानी गई है। देखिए आपको विस्तार तरीके से हम डिटेल से हर टॉपिक को करवाते जाएंगे। अभी स्टार्ट किए history से, फिर करवाएंगे ज्योग्राफी, फिर सिविक्स, फिर आपको इकोनॉमिक्स, हर चीज़ को पोर्शन को जितने भी लूसेंट्स का आपका किताब में है हर टॉपिक पे आपको एक वीडियो इसको मिलेगा। मेरे वीडियो को देखेंगे, आप कैसे पढ़ना है, किस चीज़ों से क्वेश्चन आती है वो भी हम बताएंगे। देखिए सिंधु सभ्यता की खोज राय बहादुर दयाराम साहनी ने की। यहाँ से देखिए क्वेश्चन बनता है सिंधु सभ्यता की खोज किस द्वारा किया गया, उत्तर कहना होगा राय बहादुर दयाराम साहनी ने सिंधु सभ्यता की खोज की थी। देखिए नेक्स्ट कहता है पॉइंट आपका, सिंधु सभ्यता को प्रागैतिहासिक अथवा कांस्य युग में रखा जा सकता है। इस सभ्यता के मुख्य निवासी द्रविड़ एवं भूमध्य सागरीय थे। सिंधु सभ्यता के सर्वाधिक पश्चिमी पुरास्थल मिलते हैं सुध कांगेडोर से, इसको बोलते हैं बलूचिस्तान। पूर्वी पुरास्थल आलमगीरपुर, जिला देखिए मेरठ, यानी यूपी में देखिए जिला आपका मेरठ है। उत्तरी पुरास्थल मांदा से मिलता है जम्मू कश्मीर का, तथा दक्षिणी पुरास्थल मिलता है दाइमाबाद, जिला अहमदनगर, महाराष्ट्र। देखिए क्वेश्चन यहाँ देखिए कैसे बन सकता है। क्वेश्चन बन सकता है कि सर्वाधिक पश्चिमी पुरास्थल कहाँ से है। देखिए सूत कांगेडोर पूछेगा किस जगह पे, कहना होगा बलूचिस्तान में है। पूछेगा आलमगीरपुर कहाँ है, कहना होगा मेरठ उत्तर प्रदेश में है। पूछेगा मांदा कहाँ है, कहना होगा जम्मू कश्मीर में है। पूछेगा दाइमाबाद कहाँ है, कहना होगा अहमदनगर महाराष्ट्र राज्य में है। आइए देखिए नेक्स्ट पॉइंट देखिए आएंगे आपका, सिंधु सभ्यता सदा या सैंधव सभ्यता नगरीय सभ्यता थी। सैंधव सभ्यता से प्राप्त परिपक्व अवस्था वाले स्थलों में केवल छह को ही बड़े नगर की संज्ञा दी गई है। ये है आपका मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, गनवारिला, धौलावीरा, राखीगढ़ी एवं कालीबंगन है। नेक्स्ट देखिए पॉइंट आपका, स्वतंत्रता प्राप्ति पश्चात हड़प्पा संस्कृति का सर्वाधिक स्थल अब देखिएगा गुजरात से खोजा गया। तो सबसे पहले पूछेगा हड़प्पा संस्कृति सबसे पहले कहाँ से खोजा गया, कहना होगा गुजरात से। देखिए लोथल एवं शुद्ध कोटदा सिंधु सभ्यता का बंदरगाह था। लोथल जो आपका गुजरात में है।
जुते हुए खेत और नक्काशीदार ईंटों के प्रयोग का साक्ष्य कालीबंगन से प्राप्त हुआ, ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है। देखिए नेक्स्ट पॉइंट आपका कहता है मोहनजोदड़ो से प्राप्त अन्नागार संभवतः सैंधव सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत है। देखिए सिंधु काल में विदेशी व्यापार क्या क्या आए, आयातित देखिए वस्तुएं हैं, तांबा से मिला था, खेतड़ी से मिला है, खेतड़ी आपका देखिए राजस्थान में पड़ता है, बलूचिस्तान ओमान से, चांदी आपका मिला अफगानिस्तान और ईरान से, सोना आपको मिला कर्नाटक, अफगानिस्तान और ईरान से, टीन मिला आपको अफगानिस्तान और ईरान से, गोमेद मिला आपको सौराष्ट्र से, लाजवर्द मिला आपको मेसोपोटामिया से, सीसा मिला था आपको ईरान से। देखिए नेक्स्ट पॉइंट देखिए आते हैं, मोहनजोदड़ो से प्राप्त बृहत स्नानागार एक प्रमुख स्मारक मिला जिसके मध्य स्थित स्नान कुंड 11.88 मीटर लंबा है, 7.01 मीटर चौड़ा है एवं 2.43 मीटर गहरा है। अग्निकुंड लोथल एवं कालीबंगन से प्राप्त हुआ। पूछेगा अग्निकुंड कहाँ से प्राप्त हुआ, कहना होगा लोथल और कालीबंगन से प्राप्त हुआ। देखिए नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे फ्रेंड्स, मोहनजोदड़ो से प्राप्त एक सील पर तीन मुख वाले देवता, इसको कहते हैं पशुपतिनाथ, की मूर्ति मिली है। उनके चारों ओर हाथी, गैंडा, चीता एवं भैंसा विराजमान हैं। मोहनजोदड़ो से नर्तकी की एक कांस्य मूर्ति मिली है। हड़प्पा की मोहरों पर सबसे अधिक एक श्रृंगी पशु का अंकन मिलता है। मनके बनाने के कारखाने लोथल एवं मोहनजोदड़ो से मिले हैं। हिंदू सभ्यता की लिपि भावचित्रात्मक है, मतलब कि भाव रूप में है, अभी तक इसको पढ़ा नहीं गया है। यह लिपि दाएं से बाएं, याद रखिए हिंदू सभ्यता की लिपि जो है दाएं से बाएं की ओर, मतलब कि राइट से लेफ्ट की ओर लिखी जाती थी। जब अभिलेख एक से अधिक पंक्तियों का होता था तो पहली पंक्ति दाईं से बाईं और दूसरी बाईं से दाईं ओर लिखी जाती थी। नेक्स्ट पॉइंट है, हिंदू सभ्यता के लोगों ने नगरों तथा घरों के विन्यास के लिए ग्रिड पद्धति अपनाई। आप देखिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि लूसेंट का आपको हर टॉपिक बेसिस पे एक वीडियो मिलेगा। घरों के दरवाजे और खिड़कियां सड़क की ओर न खुलकर पिछवाड़े की ओर खुलते थे। केवल लोथल नगर के घरों के दरवाजे मुख्य सड़क की ओर खुलते थे और सबका पीछे से खुलते थे। नेक्स्ट पॉइंट है, सिंधु सभ्यता में मुख्य फसल थी, देखिए दो चीज मुख्य फसल था, गेहूं और जौ, दो मुख्य फसलें थी। सैंधववासी मिठास के लिए शहद का प्रयोग, शहद मतलब होता है मधु का प्रयोग करते थे। नेक्स्ट पॉइंट है, रंगपुर एवं लोथल से चावल के दाने मिले हैं जिनसे धान की खेती होने के प्रमाण मिलता है। चावल के प्रथम साक्ष्य लोथल से ही प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, सूरकोटदा, कालीबंगन एवं लोथल से सैंधवकालीन घोड़े के अधिक अस्थि पंजर मिले हैं। नेक्स्ट पॉइंट ये कहता है, तौल की इकाई संभवतः 16 के अनुपात में थी। नेक्स्ट पॉइंट है, सैंधव सभ्यता के लोग यातायात के लिए दो पहियों एवं चार पहियों वाली बैलगाड़ी या भैंसा गाड़ी का उपयोग करते थे। किस लोग करते थे? सैंधव सभ्यता के लोग। आइए आते हैं नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट आपका देखिए आएंगे टॉपिक्स पे।
देखिए नेक्स्ट टॉपिक कहता है आपका है मेसोपोटामिया के अभिलेखों में वर्णित मेलुहा शब्द का अभिप्राय सिंधु सभ्यता से ही। किसी चीज को देखिए डीपली पढ़िए तो आपको स्ट्रांग हो जाएगा। संभवतः हड़प्पा संस्कृति का शासन वणिक वर्ग के हाथों में था। नेक्स्ट पॉइंट है, पिगट ने हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो को एक विस्तृत साम्राज्य की जुड़वा राजधानी कहा है। हड़प्पा और क्या कहा है इसको? जुड़वा राजधानी कहा है। नेक्स्ट पॉइंट है, सिंधु सभ्यता के लोग धरती को उर्वरता की देवी मानकर उसकी पूजा किया करते थे। नेक्स्ट पॉइंट है, वृक्ष पूजा एवं शिव पूजा के प्रचलन के साक्ष्य भी सिंधु सभ्यता से मिलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, स्वास्तिक चिन्ह संभवतः हड़प्पा सभ्यता की देन. स्वास्तिक जो चिन्ह है वो हड़प्पा सभ्यता की देन है। इस चिन्ह से सूर्योपासना का अनुमान लगाया जाता है। sindhu ghati के नगरों में किसी भी मंदिर के अवशेष नहीं मिले हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, सिंधु सभ्यता में मातृदेवी की उपासना सर्वाधिक प्रचलित थी, फेमस थी। नेक्स्ट पॉइंट, पशुओं में कुबड़ वाला सांड इस सभ्यता के लोगों के लिए विशेष पूजनीय था। बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट देखिए है आपका, कुबड़ वाला सांड इस सभ्यता के लिए पूजनीय था। नेक्स्ट पॉइंट है, स्त्री मृण मूर्तियां, मिट्टी की मूर्तियां अधिक मिलने से ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि सैंधव समाज मातृसत्तात्मक था। नेक्स्ट पॉइंट है, सैंधववासी सूती एवं ऊनी वस्त्रों का प्रयोग करते थे। नेक्स्ट पॉइंट, मनोरंजन के लिए सैंधववासी मछली पकड़ना, शिकार करना, पशु पक्षियों को आपस में लड़ाना, चौपड़ और पासा खेलना आदि साधनों का प्रयोग करते थे। नेक्स्ट पॉइंट, सिंधु सभ्यता के लोग काले रंग से डिजाइन के लिए किए हुए लाल मिट्टी के बर्तन बनाते थे। बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट ये भी है। नेक्स्ट पॉइंट, sindhu ghati के लोग तलवार से परिचित। पूछेगा किस घाटी के लोग तलवार से परिचित नहीं कहते, कहना होगा sindhu ghati के लोग। नेक्स्ट पॉइंट कहता है, कालीबंगन एकमात्र हड़प्पा कालीन स्थल था जिसका निचला शहर सामान्य लोगों के रहने हेतु भी किले से घिरा हुआ था। नेक्स्ट पॉइंट कहता है, पर्दा प्रथा एवं वेश्यावृत्ति सैंधव सभ्यता में प्रचलित थी, फेमस थी। नेक्स्ट पॉइंट, शवों को जलाने एवं गाड़ने आदि दोनों प्रथाएं प्रचलित थी उस समय हिंदू सभ्यता में। हड़प्पा में शवों को दफनाने जबकि मोहनजोदड़ो में जलाने की प्रथा विद्यमान थी। पूछेगा किसमें दफनाने की थी तो कहना होगा हड़प्पा में। किसमें जलाने की प्रथा थी कहना होगा मोहनजोदड़ो में। लोथल एवं कालीबंगा में युग्म समाधियां मिली है। नेक्स्ट पॉइंट है, सैंधव सभ्यता के विनाश का संभवतः सबसे प्रभावी कारण क्या था? देखिए बाढ़ था, बाढ़ आ गया था। नेक्स्ट पॉइंट, आग, आग में पकी हुई मिट्टी को टेराकोटा कहा जाता है। जो आग में पकी थी मिट्टी उसे टेराकोटा के नाम से कहा जाता है।
देखिए सैंधव सभ्यता के प्रमुख स्थल, नदी, उत्खननकर्ता एवं वर्तमान जानेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, यहाँ से एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आते हैं। हड़प्पा देखिए प्रमुख स्थल, इसकी नदी है देखिए रावी नदी किनारे, उत्खनन करता है दयाराम साहनी एवं माधव रूप स्वत्स। इसको देखिए खोजा गया था 1921 ईस्वी में खोजा गया था हड़प्पा को। और स्थित कहाँ पे है? पाकिस्तान का मोंटगोमरी जिला में स्थित है आपका हड़प्पा। नदी देखिए रावी है, 1921 में खोजा गया था हड़प्पा सभ्यता को। नेक्स्ट नंबर टू है मोहनजोदड़ो, ये सिंधु नदी किनारे स्थित है। इसके खोजा गया उत्खनन करता थे राखल दास बनर्जी के द्वारा खोजा गया था। कब खोजा गया मोहनजोदड़ो को? 1922 ईस्वी में खोजा गया था। यहाँ जी क्वेश्चन आते हैं आपका हड़प्पा से मोहनजोदड़ो से। दोनों देखिए आपका पाकिस्तान के सिंध प्रांत का लरकाना जिला में स्थित है मोहनजोदड़ो। नेक्स्ट नंबर थर्ड है चन्हुदड़ो, ये सिंधु नदी किनारे स्थित है। गोपाल मजुमदार इसके उत्खनन करता थे। इसको खोजा गया था उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में खोजा गया था चन्हुदड़ो को, और ये सिंध प्रांत ये भी आपका पाकिस्तान में स्थित है। आइए देखिए नेक्स्ट नंबर फोर देखिए आएंगे कालीबंगन, ये नदी है घग्गर नदी किनारे स्थित है कालीबंगन। इसके उत्खननकर्ता थे बीबी लाल एवं बी के थापर जो है कालीबंगन के उत्खननकर्ता थे। इसको खोजा गया था उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में खोजा गया था कालीबंगन को। कालीबंगन कहाँ है? ये राजस्थान का हनुमानगढ़ जिला में। देखिएगा कालीबंगन राजस्थान का हनुमानगढ़ जिला में है। कहीं पूछ सकता है इस तरह भी कालीबंगा जो है किस राज्य में है, कहना होगा राजस्थान राज्य में है। राजस्थान राजधानी है आपका जयपुर। आइए नंबर फाइव देखिए कोट दीजी, ये नदी है सिंधु नदी स्थित है कोट दीजी। इसको उत्खननकर्ता थे फजल अहमद थे कोट दीजी के उत्खननकर्ता। इसको उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में खोजा गया था। ये सिंध प्रांत का खैरपुर स्थान में स्थित है। नेक्स्ट नंबर छह देखिए है रंगपुर, इसे को नदी है मादन का स्थित है रंगपुर, और इसके उत्खननकर्ता थे रंगनाथ राव। इसे खोजा गया तिरपन चौवन में खोजा गया था और ये स्थिति है गुजरात का काठियावाड़ जिला में स्थित है रंगपुर। नेक्स्ट देखिए आपका रोपड़, रोपड़ नदी है सतलज नदी का स्थित है, नदी है आपका सतलज रोपड़। ये खोजा गया था अथ यथ यख दत्त शर्मा ने इसको उत्खनन करता थे रोपड़ का। ये वर्ष तिरपन चौवन में खोजा गया था, गुजरात का काठियावाड़ जिला में स्थित है। देखिए ये आपका है नहीं, ये आपका पंजाब, देखिए रोपड़ आपका पंजाब का पंजाब में स्थित है। नेक्स्ट देखिए नंबर एट आपका लोथल बहुत महत्वपूर्ण है। लोथल देखिए भोगवान के स्थित है, देखिए लोथल भोगवान किनारे स्थित है। रंगनाथ राव ने खोजा था इस लोथल को उन्नीस सौ पचपन से एवं उन्नीस सौ बासठ में। गुजरात का अहमदाबाद जिला में देखिए स्थित है। देखिए लोथल गुजरात में है और कालीबंगन राजस्थान में है, रोपड़ पंजाब में है।
नेक्स्ट देखिए नंबर नाइन है आलमगीरपुर, ये किनारे है हिंडन किनारे। देखिए हिंडन नदी किनारे स्थित है आलमगीरपुर। पूछ सकता है हिंडन नदी किनारे कौन सा स्थित है, तो कहना होगा आलमगीरपुर। इसके उत्खननकर्ता थे यज्ञदत्त शर्मा, उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में खोजा गया था। उत्तर प्रदेश का मेरठ जिला में स्थित है आपका आलमगीरपुर। आइए नंबर टेन देखेंगे। देखिए सुत कांगेडोर, इसके नदी है दासन नदी किनारे स्थित है आपका सुत कांगेडोर। इस उत्खननकर्ता थे ऑरेंज स्टाइल और जॉर्ज डेल्स। इसके खोजा गया था सत्ताईस से उन्नीस सौ बासठ में खोजा गया था। पाकिस्तान के मकरान में समुद्र तट के किनारे स्थित है आपका सूत कांगेडोर, पाकिस्तान के मकरान में। आइए नंबर इलेवन देखिए है बनमाली, इसकी नदी है रंगोई नदी। उत्खननकर्ता है रविंद्र सिंह बिष्ट द्वारा खोजा गया था उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में। हरियाणा का हिसार जिला में देखिए स्थित है बनमाली। कहाँ है? हरियाणा के हिसार जिला में। नंबर ट्वेल्व देखिए है धौलावीरा, इसके देखिए उत्खननकर्ता है रविंद्र सिंह बिष्ट, इसे उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे ईस्वी में खोजा गया था। गुजरात के कच्छ जिला में स्थित है धौलावीरा। यहाँ देखिए ट्वेल्व पॉइंट में देखिए ज्यादा कौन इंपॉर्टेंट है, हड़प्पा देखिए रावी किनारे स्थित है, उन्नीस सौ इक्कीस में खोजा गया था। नेक्स्ट मोहनजोदड़ो आपका इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट की इंपॉर्टेंट है कालीबंगन जो कि राजस्थान के हनुमान जिला में है। और नेक्स्ट की इंपॉर्टेंट आपका है रोपड़ जो कि आपका पंजाब में है। और अगला इंपॉर्टेंट देखिए लोथल जो कि गुजरात का अहमदाबाद जिला में स्थित है, रंगनाथ राव ने इसको खोजा था। और भोगवान किनारे स्थित है लोथल आपका प्रमुख स्थल। तो आपको अच्छा लगा होगा जरूर लाइक कर दीजिएगा, आपको याद भी हो जाएगा। लगातार मेरी वीडियो को देखते जाइएगा, आपको किसने खोजा, कब खोजा, कहाँ स्थित, सब कुछ आपको याद हो जाएगा। क्वेश्चन कहीं से भी आएगा आप तुरंत उसको क्लिक कर लीजिएगा। आइए और जाने देखिए जानेंगे नेक्स्ट टॉपिक को। देखिए अगला कहता है, देखिए आते हैं, देखिए वैदिक सभ्यता के बारे में पढ़ेंगे हम लोग। देखिए वैदिक काल का विभाजन दो भागों में होगा। फर्स्ट का नाम है ऋग्वैदिक काल पंद्रह सौ से लेकर एक हजार ईस्वी पूर्व, और नंबर टू है उत्तर वैदिक काल एक हजार ईस्वी से छह सौ ईस्वी पूर्व में किया गया था। दो काल में वैदिक काल को किया गया, ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। देखिए नेक्स्ट पॉइंट कहता है आर्य सर्वप्रथम पंजाब एवं अफगानिस्तान में बसे। मैक्स मूलर ने आर्यों का मूल निवास स्थान मध्य एशिया को माना है। आर्यों द्वारा निर्मित सभ्यता वैदिक सभ्यता कहलाई। नेक्स्ट पॉइंट है आर्यों द्वारा विकसित सभ्यता ग्रामीण सभ्यता थी। पूछ सकता है आर्यों की भाषा, कहना होगा आर्यों की भाषा संस्कृत थी। नेक्स्ट पॉइंट है आर्यों की प्रशासनिक इकाई आरोही क्रम से इन पांच भागों में बांटा था, कुल, ग्राम, विश, जन और राष्ट्र।
ग्राम के मुखिया ग्रामीणी एवं विशु का प्रधान विस्पति कहलाते थे। जन के शासक को राजन कहा जाता था। नेक्स्ट पॉइंट, राज्य अधिकारियों में पुरोहित एवं सेनानी प्रमुख थे। सूत, रथकार तथा कम्मादी नामक अधिकारी रत्नी कहे जाते थे। इनकी संख्या राजा सहित करीब बारह हुआ करती थी। अब देखिए क्या क्या, देखिए दिशा है उत्तर वैदिक शब्द और राजा का नाम। देखिए पूर्व दिशा में प्राची था उत्तर वैदिक शब्द, राजा का नाम था सम्राट। पश्चिम में प्रतीची था, राजा का नाम था सौराष्ट्र। उत्तर में उदिति था, नाम था विराट। मध्य में राजा था, दक्षिण में भोज था। नेक्स्ट देखिए पढ़ेंगे आपका पॉइंट है पूरब दुर्गपति एवं स्पष्ट जनता की गतिविधियों को देखने वाले गुप्तचर को होते थे। नेक्स्ट देखिए पॉइंट है वाजपति गोचर भूमि का अधिकारी होता था। नेक्स्ट पॉइंट है उग्र अपराधियों को पकड़ने का कार्य कौन करता था? तो उग्र के द्वारा किया जाता था। नेक्स्ट पॉइंट है सभा एवं समिति राजा की सलाह देने वाली संस्था थी। सभा श्रेष्ठ एवं संभ्रांत लोगों की संख्या थी, जबकि समिति सामान्य जनता का प्रतिनिधित्व करती थी। इसके अध्यक्ष को याद रखिएगा ईशान कहा जाता था। आइए देखिए नेक्स्ट देखिए पढ़ेंगे, देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है दशराग युद्ध का उल्लेख ऋग्वेद के सातवें मंडल में की गई है। ये देखिए ऊपर एक और पॉइंट था, युद्ध में कबीले का नेतृत्व राजा करता था। युद्ध के लिए गविष्टि शब्द का प्रयोग किया गया, जिसका अर्थ है गायों की खोज। अब देखिए दशराग युद्ध जो है परुष्णी नदी, पूछे दशराग युद्ध कहाँ लड़ा गया था, तो कहाँ होगा परुष्णी रावी नदी के तट पर सुदास एवं दस जनों के बीच लड़ा गया था, जिसमें सुदास विजयी जीत हुआ। ऋग्वैदिक समाज चार वर्णों में विभक्त था, बटा गया था। ये वर्ण थे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। यह विभाजन व्यवसाय पर आधारित था। ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में चतुर्थ वर्णों का उल्लेख मिलता है। इसमें कहा गया है कि ब्राह्मण परम पुरुष के मुख से, क्षत्रिय उनकी भुजाओं से, वैश्य उनकी जांघों से एवं शूद्र उनके पैरों से उत्पन्न हुए हैं। आर्यों का समाज पितृ प्रधान था। रखिएगा, समाज की सबसे छोटी इकाई परिवार या कुल थी, जिसका मुखिया पिता होता था, जिसे कुलप कहा जाता था। बहुत महत्वपूर्ण है, आज समाज पितृ प्रधान होता था। यहां से क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट पॉइंट है, स्त्रियां इस काल में अपने पति के साथ यज्ञ कार्य में भाग लेती थी। नेक्स्ट पॉइंट है, बाल विवाह एवं पर्दा प्रथा का प्रचलन नहीं था इसमें। देखिए नेक्स्ट पॉइंट है, विधवा अपने मृतक पति के छोटे भाई देवर से विवाह कर सकती थी, ये उसमें प्रचलन था। देखिए यार ये उपनिषदों की कुल संख्या 108 है, महापुराणों की संख्या 18 है और वेदांग की संख्या 6 है। नेक्स्ट पॉइंट है, स्त्रियां शिक्षा ग्रहण करती थी। ऋग्वेद में लोपामुद्रा, घोषा, शिक्ता, आपला एवं विश्वास जैसी विदुषी स्त्रियों का वर्णन है।
नेक्स्ट पॉइंट कहता है आपका, जीवन भर अविवाहित रहने वाली महिलाओं को अमाजू कहा जाता है। पूछ सकता है, देखिए बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट, फिर सुनिएगा फ्रेंड्स आप लोग, जो जीवन भर अविवाहित शादी, शादी नहीं करती थी महिला, उन्हें अमाजू कहा जाता था। क्वेश्चन बनेगा एग्जाम में। नेक्स्ट पॉइंट है, आर्यों का मुख्य पेय पदार्थ सोमरस था, यह वनस्पति में बनाया जाता था। आर्य मुख्यतः तीन प्रकार के वस्त्रों का उपयोग करते थे, वास, अधिवास और नंबर थ्री उसीन। नेक्स्ट पॉइंट है, अंदर पहनने वाले कपड़े को नीवी कहा जाता था। नेक्स्ट पॉइंट है, आर्यों के मनोरंजन के मुख्य साधन थे संगीत, रथ दौड़, घुड़दौड़ एवं धूर्त क्रीड़ा जो है यहाँ पे मुख्य साधन थे आर्यों के मनोरंजन के लिए। आइए जानेंगे और भी इनके बारे में। देखिए नेक्स्ट जानेंगे, देखिए पॉइंट आपका है, आर्यों का मुख्य व्यवसाय पशुपालन एवं कृषि था। दो था आर्यों का मुख्य व्यवसाय, एक पशुपालन था और एक कृषि था। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, देखिए गाय को अंधनिया न मारे जाने योग्य पशु की श्रेणी में रखा गया था। गाय की हत्या करने वाले या उसे घायल करने वाले के लिए वेदों में मृत्युदंड अथवा देश से निकाले की व्यवस्था, निकालने की व्यवस्था की गई थी। मतलब गायों को अगर आप घायल कीजिएगा या तो कुछ कीजिएगा तो मृत्युदंड या तो देश से आपको बाहर निकाल दिया जाएगा। बहुत महत्वपूर्ण चीज देखिए, कठोर नियम था उस समय। प्रमुख दर्शन एवं उसके प्रवर्तक देखिए क्या है, दर्शन देखिए चार्वाक के प्रवर्तक थे चार्वाक। योग के देखिए पूछ सकता है पतंजलि थे प्रवर्तक, सांख्य के थे प्रवर्तक आपका कपिल, न्याय के थे प्रवर्तक आपका गौतम, पूर्व मीमांसा के प्रवर्तक थे जैमिनी और उत्तर मीमांसा प्रवर्तक थे बादरायण। देखिए यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकता है आपको, पूर्व मीमांसा देखिएगा जैमिनी, उत्तर मीमांसा हो जाएगा आपका बादरायण। वैशेषिक, कनाद या उल्लुक थे। देखिए नेक्स्ट पॉइंट देखिए आएंगे, आर्यों का प्रिय पशु घोड़ा एवं सर्वाधिक प्रिय देवता इंद्र थे। आर्यों द्वारा खोजी गई धातु जो है वो लोहा थी, जिसे श्याम अयस कहा जाता था। तांबे को लोहित आयस कहा जाता था। नेक्स्ट पॉइंट है, व्यापार हेतु दूर दूर तक जाने वाले व्यक्ति को पनी कहते थे। नेक्स्ट पॉइंट है, लेन देन में वस्तु विनिमय की प्रणाली प्रचलित। देखिए लेन देन जो होता है ना, वस्तु में वस्तु को लेना और देना, वो भी प्रचलित थी उस समय सभ्यता में। नेक्स्ट पॉइंट है, ऋण देकर ब्याज लेने वाला व्यक्ति को क्या कहा जाता है, वेक नॉट यानी कि सूदखोर कहा जाता था। सूदखोर नहीं वो सूद ले रहा है वो, उसका नाम देखिए पहले था वेक नॉट, जो कहा गया है सूदखोर कहा जाता था। नेक्स्ट पॉइंट है, मनुष्य एवं देवता के बीच मध्यस्थ की भूमिका निभाने वाले देवता के रूप में अग्नि की पूजा की जाती थी।
सिर्फ जितना भी ये सब देखिए ऋग्वैदिक काल में हुआ है। देखिए ऋग्वेद में उल्लेखित सभी नदियों में सरस्वती सबसे महत्वपूर्ण तथा पवित्र पवित्र मानी जाती है। देखिएगा पूछेगा ऋग्वेद सबसे पवित्र नदी कौन सी है, तो उत्तर का हो जाएगा आपका सरस्वती नदी सबसे पवित्र नदी थी ऋग्वेद में। देखिए ऋग्वेद में गंगा और यमुना का उल्लेख सिर्फ एक बार हुआ है। एग्जाम में यहाँ देखिए क्वेश्चन श्योर यहाँ से आएगा, ऋग्वेद में गंगा और यमुना का कितना बार उल्लेख नाम आया है, तो कहा जाएगा मात्र एक बार गंगा और यमुना का नाम आया है। देखिए कुछ जानेंगे ऋग्वैदिक कालीन नदियां। देखिए प्राचीन नाम और अभी आधुनिक नाम क्या है। देखिए प्राचीन नाम था कुंभ, अभी हो गया है कुर्रम। प्राचीन नाम था कुभा, अभी हो गया है काबुल नदी का नाम। देखिए प्राचीन नाम था वितस्ता, अभी हो गया है झेलम। था आस्किनी, अभी हो गया है चिनाब। था परुसनी, अभी हो गया है आपका रावी नदी। सतुर्दी का हो गया सतलज नदी। विपाशा का हो गया है ब्यास नदी। सरिता का हो गया है गंडक नदी। और द्वीप सप्तदी का हो गया है आपका घग्गर नदी। याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है। गोमती का नाम हो गया है गोमल नदी। सुवस्तु का नाम हो गया है स्वात नदी। आइए देखिएगा नेक्स्ट आपका उत्तर वैदिक काल में इंद्र के स्थान पर प्रजापति सर्वाधिक प्रिय देवता हो गए थे। नेक्स्ट पॉइंट है उत्तर वैदिक काल में राजा के राज्याभिषेक के समय राजसूय यज्ञ का अनुष्ठान किया जाता था। नेक्स्ट पॉइंट, उत्तर वैदिक काल में वर्ण व्यवसाय की बजाय जन्म के आधार पर निर्धारित होने लगे थे। नेक्स्ट पॉइंट बहुत महत्वपूर्ण है, उत्तर वैदिक काल में हल को सिरा कहा जाता था और हल रेखा को सीता कहा जाता था। नेक्स्ट पॉइंट है, उत्तर वैदिक काल में निष्क एवं सतमान मुद्रा की इकाइयां थी, लेकिन इस काल में किसी इस काम देखिए किसी काल में किसी क्या है खास भार, आकृति और मूल्य के सिक्कों के चलन पर कोई प्रमाण नहीं मिलता। सांख्य दर्शन भारत के सभी दर्शनों में सबसे प्राचीन था, रखिएगा सांख्य दर्शन। इसके अनुसार मूल तत्व थे, मूल तत्व जो है आपके वो 25 हैं। कितने हैं? 25 हैं, जिनमें प्रकृति पहला तत्व है। सत्यमेव देखिए कि सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद से लिया गया। परीक्षा पूछता है सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया, कहना होगा मुंडकोपनिषद, मुंडकोपनिषद से सत्यमेव जयते लिया गया है। इसी उपनिषद में यज्ञ की तुलना टूटी नाव से की गई है। देखिए गायत्री मंत्र सवृत नामक देवता को संबोधित है, जिसका संबंध भी देखिए ऋग्वेद से है। पूछे गायत्री मंत्र कहाँ से लिया, वो भी कहना होगा ऋग्वेद से लिया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है बहुत महत्वपूर्ण, उत्तर वैदिक काल में कौशाम्बी नगर में प्रथम बार पक्की ईंटों का प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए महाकाव्य रखिएगा, महाकाव्य दो हैं, एक महाभारत, दूसरा है आपका रामायण।
याद रखिएगा महाभारत का रचयिता है आपके वेद व्यास और रामायण को लिखे हैं वाल्मीकि जी ने। देखिए महाभारत का पुराना नाम आपका जय संहिता था। पूछ सकता है महाभारत का पुराना नाम, पूछना उत्तर कहना होगा जय संहिता था महाभारत का पुराना नाम, प्राचीन नाम। यह विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य, पूछ सकता है परीक्षा में विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य कौन सा है, तो कहना होगा महाभारत है। गोत्र नामक संस्था का जन्म उत्तर वैदिक काल में हुआ। पूछेगा गोत्र नामक संस्था का जन्म किस किस काल में हुआ, उत्तर हो जाएगा आपका उत्तर वैदिक काल में। आइए देखेंगे ऋग्वैदिक कालीन देवता। देवता देखिए इंद्र है, संबंध है युद्ध का नेता एवं वर्षा का देवता इंद्र को कहा जाता है। नेक्स्ट अग्नि है, देवता एवं मनुष्य के बीच मध्यस्थ को अग्नि देवता कहेंगे। नेक्स्ट है वरुण, पृथ्वी एवं सूर्य के निर्माता, समुद्र का देवता, विश्व के नियामक एवं शासक, सत्य का प्रतीक है, ऋतु परिवर्तन एवं दिन रात का कर्ता जो है वरुण देवता जी करते हैं। नेक्स्ट है धौ, आकाश का देवता सबसे प्राचीन है। नेक्स्ट आपका है सोम, वनस्पति देवता है। नेक्स्ट है उषा, प्रगति एवं उत्थान देवता है। नेक्स्ट है आश्विन, विपत्तियों को हरने वाला देवता है। नेक्स्ट है पूषण, पशुओं का देवता को पूषण कहा जाता था। नेक्स्ट है विष्णु, विश्व के संरक्षक एवं पालनकर्ता जो है विष्णु जो है विश्व के संरक्षक हैं और पालनकर्ता देने वाले विष्णु भगवान है। नेक्स्ट है मरुत, आंधी तूफान का देवता जो है मरुत देवता को आंधी तूफान का देवता कहा जाता है। वीडियो अच्छा लगा होगा फ्रेंड्स, अभी तक लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिएगा और चैनल फर्स्ट टाइम होंगे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो और कमेंट से जो करना है वो कर दीजिए। इसमें आपको इंपॉर्टेंट टाइप का हर टाइप का वीडियो, हर नॉलेज टाइप का वीडियो आपको मिलता रहेगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, इंटरेस्टिंग नॉलेज के साथ। Okay, thank you.